बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जब जब ये कहते हैं कि अब हम कहीं नहीं जाने वाले, यहीं रहेंगे, तब तब इतिहास गवाह है कि नीतीश कुमार ने पलटी मारी है। अब फिर एक बार नीतीश कुमार को लेकर सियासी चर्चाओं का बाजार गर्म हो गया है। दरअसल नीतीश कुमार ने जिस दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से बिहार के अंदर मुलाकात की, ठीक उसी के कुछ घंटों बाद नीतीश कुमार जो है वो दिल्ली के लिए रवाना हो गए। दिल्ली की दो दिवसीय यात्रा पर नीतीश कुमार निकल गए। नीतीश कुमार की इस यात्रा को लेकर तमाम बातें की गई कि नीतीश कुमार का मकसद इस यात्रा के बाद कहीं ना कहीं बिहार के चुनावों को लेकर बातचीत हो सकती है। बिहार के चुनावों को जल्दी कराने की मांग नीतीश कुमार बीजेपी के नेताओं के सामने रख सकते हैं, क्योंकि देखिए इससे पहले भी बहुत बार ये कहा गया कि नीतीश कुमार ये चाहते हैं कि 2025 में होने वाले विधानसभा के चुनाव जो हैं वो जल्द से जल्द करा लिए जाएं। अब नीतीश कुमार वाकई में ऐसा चाहते, क्योंकि बार-बार ये बात उठ रही है। वहीं नीतीश कुमार को आखिर में किस बात का डर सता रहा है, क्योंकि देखिए जिस तरीके से अभी हाल फिलहाल में नीतीश कुमार पीएम नरेंद्र मोदी के पांव छूते नजर आए, फिर उसके बाद ये चर्चाएं होने लगी कि नीतीश कुमार को क्या अपनी किसी फाइल के खुलने का डर सताने लगा है, जिस कारण वो पीएम नरेंद्र मोदी के चरणों में झुके जा रहे हैं। और फिर उसके बाद खबर आती है कि नीतीश कुमार दिल्ली पहुंच रहे हैं, और नीतीश कुमार के दिल्ली पहुंचने का मतलब तो फिर तो मानिए कि किस तरीके से सियासी पारा जो है वो हाई होता नजर आ रहा था। इस बीच में नीतीश कुमार की जो पूरी की पूरी ये यात्रा थी, कहा गया कि ये निजी यात्रा है। नीतीश कुमार की ये यात्रा कोई ऑफिशियल यात्रा नहीं है, लेकिन नीतीश कुमार की ये निजी यात्रा कितनी निजी है या कोई ऐसी बातचीत नीतीश कुमार दिल्ली के अंदर पहुंचने के बाद बीजेपी के नेताओं से या अपने नेताओं से करने वाले हैं, जिसके बाद बहुत कुछ जो है वो बिहार की राजनीति में बदल सकता है। क्योंकि बिहार की राजनीति में इस वक्त मानिए कि जहां एक तरफ नीतीश कुमार पीएम नरेंद्र मोदी के चरणों में झुके जा रहे हैं, वहीं नीतीश कुमार के अपने ही पार्टी के जो मंत्री हैं वो किस तरीके से नीतीश कुमार से नदारद नजर आ रहे हैं, वो आप इस बात से समझ सकते हैं कि वो कह रहे हैं कि उन्हें अफसर लोग जो है वो काम नहीं करने दे रहे। सोचिए, सरकार आपकी, मंत्री आपके, और उसके बाद अफसर लोग आपको काम नहीं करने दे रहे हैं। फिर कहा गया कि बिहार के अंदर क्या अफसरशाही चलने लगी है। नीतीश कुमार के जो मंत्री हैं मदन सहनी, मदन सहनी ने ये कहा कि जो अफसर हैं उनको काम नहीं करने दे रहे, बहुत सी ऐसी सूचनाएं हैं जो उन तक पहुंच नहीं पाती हैं और एक तरीके से वो काफी ज्यादा परेशान चल रहे हैं और इस चीज की उन्होंने शिकायत भी की। इस बीच में देखिए खबर आप खुद देखिए, सीएम नीतीश के अधिकारी मिनिस्टर की भी नहीं सुनते, मंत्री मदन सहनी की अपने एसियत से फिर हुई भिड़ंत।
वैसे तो बहुत से आरोप विपक्ष लगाता रहता था कि बिहार के अंदर अफसरशाही जो है वो बेलगाम हो गई है, लेकिन अब तो नीतीश कुमार के मंत्री भी यही कहने लगे हैं। बिहार के अंदर समाज कल्याण मंत्री मदन सहनी की एक बार फिर से अपने एसीएस हरजोत कौर से भिड़ंत हो गई। शेल्टर होम में लड़कियों की मौत के मामले में मंत्री ने कहा कि एसीएस हरजोत कौर मुख्य सचिव को फाइल भेजती है, लेकिन मुझे मिलती नहीं है। उन्होंने कहा कि उन्हें मीडिया के जरिए लड़कियों की मौत की जानकारी मिली और मंत्री जी के मुताबिक तो उन्हें दो महीने से विभागीय फाइलें अनुमोदन के लिए भी नहीं दी, दी गई हैं। उन्होंने कहा कि विभाग के सारे के सारे काम ठप्प पड़े हुए हैं। मंत्री मदन सहनी ने कहा कि एसीएस हरजोत कौर उनसे बात नहीं करती हैं, कौर विभाग के निदेशक या अन्य अफसरों से भी संवाद नहीं करती हैं। मदन सहनी ने यह भी कहा कि अपर मुख्य सचिव हरजोत कौर के साथ काम करने में परेशानियां आ रही हैं और कहा कि अब उन्होंने पटना को छोड़कर दरभंगा में रहने का फैसला कर लिया है और कहा कि वो विभाग में हर समय झगड़ा नहीं कर सकते हैं। अब आप खुद सोचिए, बिहार के अंदर अभी किस तरीके से जो स्थितियां बन रही है, बिहार के चुनावों के से पहले किस तरीके से बीजेपी के मंत्री और नीतीश कुमार के मंत्री आमने सामने कई बार नजर आए, किस तरीके से बिहार के अंदर गिरिराज सिंह को लेकर और प्रदीप सिंह को लेकर नीतीश कुमार जो है एनडीए की बैठक में उनको फटकार लगाते हुए नजर आए। उन्होंने कहा कि जिस तरीके की राजनीति कर रहे हैं वो हमारी राजनीति से बिल्कुल अलग है और ये जिस तरीके के बयान दे रहे हैं ऐसे बयान बिहार के अंदर बर्दाश्त नहीं किए जाएंगे। वहीं दूसरी ओर बिहार के अंदर नीतीश कुमार के ही मंत्री किस तरीके से बिहार में अफसरशाही किस तरीके से बेलगाम हो रही है, इस चीज के खुलासा कर रहे हैं। यानी आप देखिए कि बिहार के अंदर बिहार की राजनीति का जो समीकरण है कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को परेशान करने वाला हो सकता है, क्योंकि देखिए चुनाव भले ही अगले साल हो, लेकिन अभी जो इस वक्त चर्चा जो है वो महाराष्ट्र और झारखंड के चुनावों के बीच में बिहार के चुनावों की चर्चा बार-बार हो रही है, बारंबार हो रही है। और इस बीच में बिहार के अंदर बीजेपी के कई मंत्री नेता जो हैं वो लगातार हम देख रहे हैं कि दौरे पर दौरे कर रहे हैं। पहले तो हमने देखा कि किस तरीके से आनंदीबेन पटेल जो है वो बिहार जाती हैं, वहां पर वो एक तरीके से घूमने फिरने के लिए या एक तरीके से उनकी कई तस्वीरें जो है वो सामने आई। फिर उसके बाद जेपी नड्डा जो है हम देखते हैं कि किस तरीके से वो छठ के पर्व पर पहुंच जाते हैं। वैसे कभी जेपी नड्डा को किसी ने इतना ज्यादा छठ के पर्व में सम्मिलित होते नहीं देखा, लेकिन जेपी नड्डा बिहार के अंदर चुनाव उपचुनावों से पहले किस तरीके से जो है वो बिहार में छठ पर्व मनाते नजर आते हैं नीतीश कुमार के साथ, उसकी तस्वीरें सामने आई। और कुछ ही दिन बीते थे इसने हम देखते हैं कि किस तरीके से पीएम नरेंद्र मोदी जो है एक के बाद एक लगातार दो दो दौरे जो है वो बिहार के करने लगते हैं। और फिर उसके बाद देखिए सबसे बड़ी चीज तो और सबसे बड़ी परेशानी तो नीतीश कुमार और उनकी पार्टी के लिए ये होने वाली कि 24 नवंबर को किस तरीके से बिहार के अंदर जमीयत उलेमाए हिंद की बड़ी बैठक जो है वक्फ संशोधन बिल को होले, होकर को लेकर होने वाली है। और इस बीच में नीतीश कुमार के वहां जाने की बात भी हो रही थी। कहा गया कि पीएम नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार की जो मुलाकात होगी उसके बाद इस चीज का फैसला होगा कि नीतीश कुमार वहां पर जाएंगे नहीं जाएंगे। और फिर इस बीच में कई लोग जो हैं वक्फ संशोधन बिल के खिलाफ जो लोग खड़े थे वो नीतीश और नायडू को किस तरीके से धमकाते नजर आए, वो भी ये सबने देखा। और क्योंकि देखिए जिस तरीके से लगातार एक के बाद एक जो खबरें बिहार से सामने आ रही हैं वो कहीं ना कहीं बिहार की जो राजनीति चल रही है उसको एक सेंट्रल राजनीति के बीच में वो कहीं ना कहीं बार-बार अपनी जगह जो है वो बनाती नजर आ रही है। इस बीच में एक खबर मैं आपको और बताती हूँ कि किस तरीके से चिराग पासवान जो है, चिराग पासवान के नेता जो है वो किस तरीके से नीतीश कुमार की पार्टी के लिए मुसीबत बन सकते हैं और किस तरीके से चिराग पासवान की पार्टी के एक नेता ने निर्दलीय चुनाव लड़ने का फैसला किया, वो भी एक ऐसी जगह से जहां पर जो जगह जेडीयू के गढ़ मानी जाती है, जेडीयू का मानी गढ़ मानी जाती है। और चिराग पासवान और नीतीश कुमार के संबंध किस तरीके से वो तो किसी से छिपा नहीं है। दरअसल बिहार की तिरहुत विधान परिषद उपचुनाव में नीतीश कुमार की पार्टी को फिर से चिराग मॉडल का खेल होने का डर सताने लगा। दरअसल जेडीयू के गढ़ माने जाने वाले तिरहुत के विधान परिषद उपचुनाव में चिराग पासवान के करीबी राकेश रोशन बागी होकर मैदान में उतर गए हैं। रोशन के मैदान में उतरने से जेडीयू को यहां पर अपना खेल खराब होने का डर सताने लगा और जेडीयू की तरफ से अभी रोशन की उम्मीदवारी को लेकर कोई आधिकारिक तौर पर कुछ नहीं किया गया, लेकिन ये कहीं ना कहीं नीतीश कुमार के लिए परेशान करने वाली खबर हो सकती है। दरअसल तिरहुत के उपचुनाव में इस बार चार उम्मीदवार मैदान में उतरे हैं। जनता दल यूनाइटेड ने यहां से प्रवक्ता अभिषेक झा को प्रत्याशी बनाया है। प्रशांत किशोर की पार्टी की तरफ से विनायक गौतम मैदान में है और चिराग के करीबी राकेश रोशन निर्दलीय उतर गए हैं। तो अब आप ये पूरी की पूरी बिहार की सियासत को इससे समझ सकते हैं इन खबरों के माध्यम से कि किस तरह से बिहार के अंदर हलचल जो है वो विधानसभा चुनावों से पहले तेज हो चली। एक तरफ नीतीश कुमार दिल्ली आते हैं, फिर उसके बाद एक तरफ बिहार के अंदर नीतीश कुमार के ही जो मंत्री हैं वो किस तरीके से ये कहते हैं बिहार के अंदर अफसरशाही जो है वो ज़्यादा अब दबाव बनाने की कोशिश कर रही है, उनके चलते काम नहीं हो पा रहा है। दूसरी तरफ किस तरीके से चिराग पासवान जो है उनके करीबी जो है वो निर्दलीय जाके चुनाव लड़ने के लिए खड़े हो जाते हैं, वो भी ऐसी जगह पर जो जेडीयू का गढ़ माना जाता है। बहरहाल आप लोग इस पूरी की पूरी बिहार की स्थिति को किस तरीके से नापते तोलते हैं नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और ऐसी अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए online news Bharat. Online news Bharat को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मैं आपके साथ शालिनी, धन्यवाद।